हे गाइज, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज हम लेकर आए हैं painting course सीरीज़ का class 10th और आज हम लोग सीखेंगे spray painting. आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगी और आप इस केवल एक वीडियो को देखने के बाद कभी नहीं कहेंगे कि मुझे spray painting नहीं आती है। यानी आप अच्छे से बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से spray painting कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक कोई भी मोटा सा कागज़ का टुकड़ा, एक ब्लेड, एक पुराना टूथब्रश और दो कलर्स रेड एंड ग्रीन। सबसे पहले पेपर शीट पे पेंसिल की सहायता से कोई भी design बना लेंगे। आप चाहें तो इस design को भी बना सकते हैं। design को इस तरीके से बनाएंगे कि उसको काट के बाहर निकाला जा सके और एक्स्ट्रा पार्ट बचा रहे। जैसे आप इस design को देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। और हाँ, यदि आप सच में spray painting सीखना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए ही देखिए। यदि आप स्किप कर कर के देखते हैं तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा वीडियो देखने से, बहुत लंबा वीडियो नहीं है। और यदि आप इस एक वीडियो को देख लिए तो आप हमेशा के लिए spray painting सीख जाएंगे। इस वीडियो में हम दो तीन तरीके से spray painting करना बताएंगे। अंत वाला जो दो तरीका होगा वो मेरा खुद का आइडियाज़ होगा। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा, बिल्कुल आसानी से बता देंगे। यदि आपको design बनाने भी नहीं आता है और ब्रश चलाने भी नहीं आता है तो भी आप spray painting आसानी से कर लेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए। तो देखिए अब design बनकर तैयार हो गया है। अब इसे ब्लेड की सहायता से काट कर और design को बाहर निकाल देंगे इस तरीके से। ब्लेड के कोने का यूज करेंगे, कॉर्नर का यूज करेंगे काटने के लिए। काटते समय ये ध्यान रखेंगे कि जो design काट रहे हैं वो साफ़ होना चाहिए। यदि टेढ़ा मेढ़ा काटेंगे तो design भी टेढ़ा मेढ़ा बनेगा। सो बिल्कुल साफ तरीके से काटेंगे। और फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबा दीजिए बेल आइकॉन और बन जाइए मेरे इस प्यारे से ज्ञान लोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। काटने के बाद कटे हुए भाग को बाहर निकाल देंगे इस तरीके से। इसी प्रकार design के प्रत्येक भाग को काट कर बाहर निकाल देंगे।
तो फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखिए बनकर तैयार है spray painting के लिए। यदि आप इस पेपर के जगह पे किसी मोटे पेपर का यूज करते हैं तो डिज़ाइन और भी साफ बनेगा, इसलिए कोशिश करें कि कोई मोटा ही पेपर हो। आप इसके जगह पे शादी वाला कार्ड का यूज कर सकते हैं, उसे भी कट करके डिज़ाइन बना सकते हैं, बहुत अच्छा डिज़ाइन बनेगा उससे। तो चलिए अब painting के लिए कलर्स तैयार करते हैं। ये क्रिम्सन रेड है, जितना ज़रूरत हो उतना क्वांटिटी इस आ, मिक्सिंग प्लेट में निकाल लेंगे और फिर इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में मीडियम का यूज करेंगे। ये देखिए ये मीडियम है और फिर दोनों को मिक्स कर देंगे ब्रश की सहायता से। इसी प्रकार ग्रीन कलर भी आ, तैयार करेंगे। जितना ग्रीन कलर की ज़रूरत है डिज़ाइन के अनुसार उतना ग्रीन कलर लेंगे मिक्सिंग प्लेट में और उसमें मीडियम ऐड करके मिक्स कर देंगे। Painting के लिए हमें दो कलर चाहिए और दोनों कलर हम तैयार कर चुके हैं। तो चलिए अब painting करते हैं। Painting के लिए painting ब्रश नहीं लेंगे, यहाँ पे हम टूथ ब्रश का यूज करेंगे। कोई भी पुराना अगर ब्रश घर पे हो तो उसका यूज करेंगे। और फिर इसमें थोड़ा सा कलर लेंगे। हम यहाँ रेड कलर लिए हैं क्योंकि हम फ्लावर बना रहे हैं। और अपने अंगुली से उसे फैलाएंगे, यानी ब्रश का जो हेयर होता है उसको फैलाएंगे तो उससे इस तरीके से छींटे पड़ेंगे। देखिए अंगुली की सहायता से इस तरीके से उसे फैलाएंगे। ये ध्यान रखेंगे कि ब्रश में ज़्यादा कलर नहीं लेना है और एक ही जगह पे ज़्यादा छींटे भी नहीं देना है, वरना डिज़ाइन अच्छा नहीं बनेगा। ब्रश को ज़्यादा ऊपर नहीं रखेंगे वरना छींटा जो है दूर दूर तक चला जाएगा। सो ब्रश को थोड़ा नीचे रख के ही करेंगे। तो ये मेरा रेड वाला पार्ट जो है वो बन चुका है। रेड वाला पार्ट बनाने के बाद ब्रश को धोएंगे और धोने के बाद ही ग्रीन वाला पार्ट बनाएंगे। तो चलिए हम धो लेते हैं ब्रश को और फिर उसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर लेंगे।
चलिए ग्रीन पार्ट बनाते हैं। सेम वही प्रोसेस अपनाएंगे, ग्रीन पार्ट लेकर और अंगुली से उसे फैलाएंगे। तो अब ये हमारा डिज़ाइन रेडी है, बन चुका है। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन बना है और कितना आसान है इसे बनाना। यदि आपको ब्रश चलाने नहीं आता है तो भी इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। चलिए दूसरा तरीका भी आपको बताते हैं। दूसरा तरीका इससे भी आसान है। यदि आपको डिज़ाइन बनाने भी नहीं आता है तो आप शादी वाला कोई भी कार्ड ले लीजिए जिसमें इस तरीके का डिज़ाइन बना हो। अक्सर हर कार्ड में इस तरीके का कोई ना कोई डिज़ाइन बना ही होता है। तो आप शादी वाला कोई भी कार्ड ले सकते हैं जिसमें डिज़ाइन इस तरीके का बना हो और उसे कैंची या ब्लेड की सहायता से खोल लेंगे चारों तरफ से इस तरीके से, और कपड़े पे प्लेस करेंगे, उसे रखेंगे और फिर वही प्रोसेस अपनाएंगे। ब्रश में थोड़ा सा आप जिस कलर से बनाना चाहते हैं वो कलर ले लीजिए और फिर ब्रश से छींटे दीजिए। देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन बनेगा ये भी। आप चाहें तो इस तरीके का छोटा-छोटा डिज़ाइन लेकर एक पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं और बेडशीट, तकिया, टेबल क्लॉथ, पर्दा इत्यादि आसानी से बना सकते हैं। इसे बनाने में भी ज़्यादा दिन नहीं लगेगा, एक दिन में आप चाहें तो एक बेडशीट बना सकते हैं इस तरीके से, क्योंकि ये बिल्कुल आसान तरीका है और काफ़ी कम समय में आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन बना। इस तरीके से आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। यदि आप डिज़ाइन कट करके खुद से बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं, या फिर कार्ड से कोई डिज़ाइन लेकर बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं, या कहीं और से भी आपको अगर इस तरीके के कटा हुआ डिज़ाइन मिलता है तो आप बना सकते हैं। तो बहुत प्यारा सा डिज़ाइन बनता है, बहुत ही सुंदर लगेगा ये। यदि आप रेड कलर पे बना रहे हैं वाइट कलर से तो भी बहुत ही प्यारा बनता है ये डिज़ाइन। तो एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिए, इस तरीके से बेडशीट बनाइए, देखिए कितना प्यारा दिखेगा। मुझे तो ये painting का जो तरीका होता है बहुत ही आसान लगता है, बहुत इजी लगता है, क्योंकि आप एक दिन में एक बेडशीट बना सकते हैं, उसके साथ एक पर्दा भी बना सकते हैं। बहुत आसान होता है ये बनाना। तो देखिए एक मेरे पास और डिज़ाइन है, ये इससे भी बना सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye.